दोस्तों फाइनली 2024 के mr olympia के ओपन बॉडी बिल्डिंग का प्रीजजिंग हो चुका है खत्म और मैं लेकर आ चुका हूँ क्या हुआ था प्रीजजिंग में, आपको सारा कुछ बताने वाला हूँ ए टू जेड, जहाँ से स्टार्ट हुआ था और जहाँ तक खत्म हुआ था, सब कुछ बताने वाला आपको इस वीडियो के अंदर। और इससे पहले कि हम लोग शुरू हो जाए बात करना कि क्या क्या हुआ था, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये वीडियो दो पार्ट्स में बटी हुई है। पहले पार्ट में हम लोग, मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्या हुआ था सबसे पहले और किस सीक्वेंस के अंदर ये इवेंट गया था, ए टू जेड आपको बताऊंगा। उसके बाद और सेकंड पार्ट में फिर हम लोग डिस्कशन करेंगे कि कौन जीत रहा है और कौन कितना पानी में। आपको पता है कि हम लोग कैसे डिस्कस करते हैं, कॉल आउट्स लेते हैं, फोटोज़ वगैरह कंपैरिजन वगैरह करते हैं एथलीट्स की। तो फिर बिना किसी देरी के इस प्रीजजिंग की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों मैं आपको सबसे पहले बताना चाहता हूँ कि हमारी पहली चीज़ जहाँ से शुरुआत होती है ओपन बॉडी बिल्डिंग की प्रीजजिंग की, वो है इंडिविजुअल राउंड। यहाँ पर एथलीट्स अपनी इंडिविजुअल पोजिंग करने के लिए आते हैं और अपना पहला इंप्रेशन दिखाते हैं फिजिक का जजेस को। यहाँ पर सबसे पहले आते हैं hadi choopan, former OLYMPIA champion. सबसे पहले भाई सीधा पहले नंबर पर ही उनका नंबर आ जाता है और मतलब यार क्या ही बोला जाए उनको देखकर। मैं एकदम से देखकर हैरान हो गया था कि भाई शुरू भी करा तो कहाँ से शुरू करा है, hadi choopan से ही शुरू कर दिया शो। आते हैं दोस्तों वो एकदम डैम गुड कंडीशनिंग उनकी फर्स्ट इंप्रेशन मेरे को देखने को लगी। हादी बिल्कुल डायल्ड इन नजर आ रहे थे, he was looking conditioned. Condition के साथ हादी की फिजिक में खूबी है कि उनकी फिजिक ना ड्राई होती है और अलग से ही सेपरेशन नजर आती है, फाइबर नजर आते हैं उनकी चेस्ट वगैरह पे, तो वो सब कुछ नजर आ रहा था। पहले इंप्रेशन बहुत ही बढ़िया थे हादी की फिजिक को देखने के बाद। दूसरे आते हैं थियो लेगवेरियर, उसके बाद तीसरे आते हैं राफेल ब्रांडाओ। राफेल ब्रांडाओ मैं कहूंगा कि यहाँ पर जितने ह्यूज वो अपनी अपडेट्स में नजर आ रहे थे, आपको पता है कि मैंने अपनी अपडेट वीडियो के अंदर राफेल को कवर करा था, उसमें मैंने आपको दिखाया था कि राफेल कितने ज़्यादा राउंड और बढ़िया लग रहे हैं। उनकी मतलब जो राउंडनेस और विथ थी वो लग रही थी कि दूसरे प्लेनेट से आई हैं वो। अब जब हम लोगों ने उनको ओलंपिया स्टेज पर देखा और अपनी एक्चुअल स्क्रीन पर देखा स्टेज पे, तो असलियत हमारे सामने आ गई। राफेल ब्रांडाओ इतने ज़्यादा राउंड नहीं लग रहे थे जितना कि वो अपडेट्स में नजर आ रहे थे। बट कोई बात नहीं, राफेल की शेप बहुत अच्छी लग रही थी और राफेल ठीक ठाक ह्यूज लग रहे थे, इतना कोई बहुत ज़्यादा वाव फैक्टर उनकी फिजिक में नहीं लग रहा था। उसी के बाद यहाँ पे फोर्थ नंबर पर आते हैं हंटर लबराडा। और हंटर लबराडा यार क्या ही लग रहे होते हैं यार, मतलब इस साल हंटर ने हमको पता है कि इंप्रूवमेंट अपनी फिजिक पर करी है और एक्चुअली में स्टेज पर भी इस साल इंप्रूवमेंट वो लेकर आए थे। Improvement in terms of conditioning, बहुत ही स्केरी कंडीशनिंग वो लेकर आए थे यार। ग्रेनी नजर आ रहे थे, ग्रेनी के साथ कहूंगा कि उनकी बॉडी मेरे को सही तरीके से पीक करती हुई नजर आई थी इस ओलंपिया में। और मैं कहूंगा कि इतने लोग उनसे एक्सपेक्टेशन तो नहीं रख रहे थे, बट हंटर ने उन सबको प्रूफ रॉन्ग करके दिखा दिया और बढ़िया कंडीशन यहाँ पे उनकी तरफ से देखने को मिली। फिफ्थ पर यहाँ पर आते हैं जॉन जुएट, सिक्स पर आते हैं डेलेरोसा, जॉनथन डेलेरोसा। उसके बाद सेवन्थ नंबर पर आते हैं brandon curry. और ऑब्वियसली brandon curry क्या है, फॉर्मर ओलंपिया चैंपियन है, 2019 के वो चैंपियन बने थे, तो उनकी तरफ भी निगाहें बनी हुई थी कि ब्रैंडन किस तरीके का पैकेज लेकर आ रहे हैं, because कोई भी अपडेट्स उन्होंने नहीं दिखाई दी। तो यहाँ पर मैं कहूँगा कि ब्रैंडन जो वाव फैक्टर पहले लेकर आया करते थे दो हज़ार उन्नीस बीस में, वो यहाँ पर कहीं ना कहीं मेरे को मिसिंग लग रहा था। यहाँ पे साइज उनका लेग्स में मिसिंग लग रहा था। ऑल्दो उनका बहुत ही बढ़िया शेप आता है, he has a good structure, but size कहीं ना कहीं उनको खल रहा था यहाँ पे। ब्रैंडन के बाद यहाँ पर आते हैं नाइन्थ नंबर पर आते हैं martin fritzwater. मार्टिन की फर्स्ट इंप्रेशन की बात करूँ तो यहाँ पे मुझे वो अच्छे लगे। अभी वो कितने अच्छे लगेंगे, वो जजेस को कितना अच्छा लगेंगे, वो आपको आगे वीडियो में पता चल जाएगा। मगर जो फर्स्ट इंप्रेशन मेरे को इनकी फिजिक देखने के बाद लगे कि वो कंडीशनड आए थे। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि वो शेप में आए थे। इसके बाद जो अगले बॉडी बिल्डर आते हैं वो है अकीम विलियम्स। ऑनेस्टली बोलूँ तो इनको या फिर किसी भी ब्लैक बॉडी बिल्डर को अगर आप इस बैकग्राउंड के साथ देखोगे तो बहुत ही मुश्किल होगा, विजिबिलिटी बहुत ही पुअर है इस लाइव स्ट्रीम में, तो कहना बहुत ही मुश्किल बन जाता है। अकीम मेरे को यहाँ पे ठीक लग रहे थे, बहुत ओवरली जितने इंप्रेसिव अकीम अपनी अपडेट्स में लग रहे थे, अभी क्या अकीम उतने ही इंप्रेसिव आए थे, कहना थोड़ा मुश्किल है ड्यू टू लाइट्स, बट मेरे को ठीक ठाक ही लगे यहाँ पे अकीम विलियम्स। टेंथ नंबर पर यहाँ पर आते सैमसन दौदा, और सैमसन भाई एकदम बिग एज अ हाउस यहाँ पे नजर आ रहे थे। कोई भाई मतलब कोई दो राय नहीं है, Samson is looking absolutely crazy in terms of size, one of the most improved body builder इस साल सैमसन दौदा बने हुए हैं, और मैं बहुत ही एक्साइटेड था उनको देखने के लिए इस बार ओलंपिया में, और वो डिलीवर भी उन्होंने करके दिखाया है। ऐसा नहीं था कि सैमसन यहाँ पर ऑफ आए थे, he was looking damn wow factor उनका नजर आ रहा था स्टेज पर। ग्यारहवें नंबर पर यहाँ पर आते हैं मोहम्मद फौदा, और एकदम भाई भाग कर आते हैं, तो पता नहीं इनकी कोई ट्रेन छूट गई थी, क्या हो गया था। उसके बाद ट्वेल्थ नंबर पर यहाँ पर आते हैं andrew jacked, और इनको देखने के लिए बहुत ही लोग उतावले हो रहे थे, इनकी बहुत फैंस है यार। He has one of those structures जो कि लोग चाहते हैं कि mr olympia ऐसा स्ट्रक्चर बने। andrew jacked कैसे नजर आ रहे थे? मैं यार ये बोलूंगा कि andrew jacked, जैसा कि हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि andrew jacked एकदम वाव फैक्टर अपना लेकर आते हैं स्टेज पर, यहाँ पर कहीं ना कहीं andrew jacked मुझे लगा कि कंडीशन नहीं आए थे। यहाँ पर कहीं ना कहीं एंड्रू ने अपनी पीक जो है मिस कर दी थी। इवन दो मैं मानता हूँ कि andrew jacked फ्यूचर में mr olympia बन सकते हैं, बट इस साल andrew jacked नहीं बन पाएंगे mr olympia. फर्स्ट इंप्रेशन यही था मेरा, बाकी अब मैं आपको और क्लैरिफाई करके आगे बताऊंगा, बट फिलहाल जो फर्स्ट इंप्रेशन था andrew jacked के बारे में वो मैंने आपको बता दिया। थर्टींथ नंबर पर यहाँ पर आते हैं विलियम बोनाक, और यार क्या ही क्रेजी कंडीशन ये लेकर आए हैं। इवन दो उनका वो वाला साइज नहीं है जो कि पहले हुआ करता था सत्रह अठारह में, लेकिन जो यहाँ पर वो क्रेजी कंडीशन लेकर आए हैं उसकी दाद देनी पड़ेगी। और उन्होंने दोस्तों क्रैक कर लिया है टॉप टेन, जो कि लोगों ने, बहुत से लोगों ने कहा था कि वो टॉप टेन भी क्रैक नहीं कर पाएंगे, तो एक सल्यूट यार उनके लिए, बहुत ही बढ़िया नजर आ रहे थे। फोर्टीन फोर्टीन प्लेस कह रहा था। फोर्टीन नंबर पर यहाँ पर आते हैं ब्रूनो सैंटोस। फिफ्टींथ नंबर पर यहाँ पर आते हैं हमारे current reigning Olympia champion Derek Lunsford, और इनके बारे में लोग सोच रहे थे क्या डेरिक लंसफर्ड इंप्रूव होकर आएंगे, जो उन पर इतनी कॉन्ट्रोवर्सीज पिछले साल बनी हुई थी कि क्या डेरिक जो इतने कम मार्जिन से hadi choopan से जीते थे, डेरिक लंसफर्ड कैसे नजर आ रहे थे इस वाले ओलंपिया में? मुझे यहाँ पे डेरिक कहीं ना कहीं बिल्कुल सिमिलर से लग रहे थे जैसे कि वो लास्ट ईयर अपना पैकेज लेकर आए थे। जब अपने फ्रंट साइड से वो खड़े होते हैं फ्रंट रिलैक्स पर, तो उनकी क्वाड्स देखे जा सकते हैं, वहां पर उनका साइज पहले से मेरे को बेटर लग रहा था, पिछले साल से तो बेटर लग रहा था, ऐसा लग रहा था कि वहां पर उन्होंने साइज गेन करा है। तो यहाँ पे उनकी क्वाड्स की तो मैं तारीफ करना चाहूंगा। फ्रंट साइड से यार वही मेरे को डेरिक का थोड़ा इशू लग रहा था कि वो इतनी सेपरेशन नहीं दिखा पाते हैं।
डेल्ट्स की बात हो गई, चेस्ट हो गया, वहाँ पर उनका कहीं ना कहीं सेपरेशन मिसिंग रहता है। जहाँ पर डेरिक लंसफर्ड जान लेकर आते हैं अपनी फिजिक में, वो है उनकी बैक। बैक से वो रियल इंप्रूवमेंट्स रियल इंप्रूवमेंट या फिर आप कहोगे कि जो मेन उनके दो पोजेज है जो कि ब्रेड एंड बटर है डेरिक लंसफर्ड के, वो है उनके बैक पोजेस। बैक से मैं कहूँगी डेरिक लंसफर्ड कंसिस्टेंट रह रहे हैं और कंसिस्टेंट पिछले साल की तरह ही जो है डायल्ड इन होकर आए थे। उनकी ग्लूट्स एकदम चिपटे हुए थे उनकी स्किन के साथ, उनकी बैक बहुत ही बढ़िया लग रही थी, तो बैक से मुझे कोई कंप्लेंट्स नहीं है डेरिक लंसफर्ड के साथ। चलो ये तो बात होगी इंडिविजुअल राउंड की। अब हम लोग बात करते हैं कंपलसरी राउंड की, जो कि हमारा अगला राउंड होने वाला है। यहाँ पे बॉडी बिल्डर्स ग्रुप बनाकर आते हैं, अपने ट्रंक वाइज एक साथ आते हैं ग्रुप में और जजेस को अपनी फिजिक दिखाते हैं। एक तरीके से समझ लो फर्स्ट इंप्रेशन ही है। वो पहले इंडिविजुअल था, अब ग्रुप में ये लोग अपना फर्स्ट इंप्रेशन दिखाएंगे। फर्स्ट ग्रुप ऑफ बॉडी बिल्डर्स में आते हैं Rafael Brandao, Hunter Labrada, Hadi Choopan, John Jewett और Theo Leguerrier. Second compulsory group में आते हैं Martin Fritzwater, Brandon Curry, Jonathan De La Rosa, Akim Williams और सैमसन दौदा। और थर्ड जो हमारा ग्रुप होता है उसमें होते हैं Mohamed Fouda, Andrew Jacked, William Bonac, Bruno Santos और डेरिक लंसफर्ड। तो चलिए दोस्तों, हमारा जो ये इंडिविजुअल राउंड, जो हमारा ग्रुप के अंदर लोग अपना कंपलसरीज दिखाने के लिए आते हैं, ये सब चीज़ें हो चुकी है ख़त्म। अब हम लोग यहाँ पर अपनी सेकंड पार्ट में आ गए वीडियो के और हमारे कंपैरिजन राउंड यहाँ पे शुरू हो गया। अब हम लोग यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं, पूरा यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि कौन सा बॉडी बिल्डर कैसा कंपेयर कर रहा था और जो भी आपको पता है कि हम लोग कैसा डिस्कशन वगैरह करते हैं कॉल आउट्स की। फर्स्ट कॉल आउट के अंदर यहाँ पर आते हैं Hunter Labrada, Rafael Brandao, Hadi Choopan, Derek Lunsford, Samson Dauda, Andrew Jacked और मार्टिन फ्रिट्सवाटर। कुल मिला के ये सात बॉडी बिल्डर्स यहाँ पर आते हैं फर्स्ट कॉल आउट में और समझ लो कि ये टॉप सेवन बॉडी बिल्डर्स होने वाले हैं इस mr olympia में। तो चलो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बढ़ते हैं फर्स्ट पोज में, जो कि है फ्रंट डबल बाइसेप्स। अब मैं यहाँ पे लाइव स्ट्रीम नहीं लेने वाला क्योंकि लाइव स्ट्रीम में जो इतना कॉन्ट्रास्ट इन लोगों ने डाला हुआ था और इतनी पुअर विजिबिलिटी है ब्लैक लोगों की, andrew jacked और सैमसन दौदा का बिल्कुल भी वो चीज़ फेवर नहीं कर रही है। तो इस कारण की वजह से मैं यहाँ पे फोटोज़ का इस्तेमाल करने वाला हूँ और हम लोग बात करने वाले हैं फोटोज़ के जरिए से। यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट कॉल आउट के अंदर हम लोग फ्रंट डबल बाइसेप्स देखें तो यहाँ पे जो सबसे बढ़िया मैं कहूँगा कि जो स्टेज प्रेजेंस नजर आ रहा है वो है andrew jacked और सैमसन दौदा का, नो डाउट। यहाँ पे दोनों ही बॉडी बिल्डर्स अपने हाइट का एडवांटेज ले रहे हैं और बढ़िया यहाँ पे अपना साइज दिखा रहे हैं। इवन मैं बोलूँगा कि andrew jacked का यहाँ पे मुझे साइज ज़्यादा बेटर लग रहा है क्योंकि वो ज़्यादा यहाँ पे थिक नजर आ रहे हैं when compare to even Samson Dauda. वो राइट में एकदम एक्सट्रीम राइट में खड़े हुए हैं, बट यहाँ पर उनकी तरफ निगाहें जा रही हैं इस पोज में कहीं ना कहीं। और यहाँ पे कहीं ना कहीं मेरे को सबसे इंप्रेसिव andrew jacked लगे इस वाले पोज में। इवन मैं बोलूँगा कि मार्टिन भी इस वाले पोज में काफ़ी बढ़िया लग रहे थे फ्रंट डबल बाइसेप्स में और मुझे उनको देखकर काफ़ी अच्छा लग रहा था कि उन्होंने फर्स्ट कॉल आउट को क्रैक कर लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पे बात करूँ बाकी बॉडी बिल्डर्स के बारे में तो डेरिक हादी के बारे में यहाँ पे बात करी जाए तो यहाँ पे देखो इतनी हम लोग जूमिंग नहीं कर सकते हैं because, because इस वाली फोटो के अंदर लिमिटेड ही डिटेल्स है। अगर आप जूमिंग करोगे तो यहाँ पे वो फोटो ब्लर हो जाएगी। तो हम लोग एग्जैक्ट डिटेल्स का तो अंदाजा लगा ही नहीं सकते हैं सिर्फ ये फोटो देखने के बाद कि कौन सा बॉडी बिल्डर कितना ज़्यादा कंडीशन लग रहा है। उसके लिए हमें बॉडी बिल्डर्स की इंडिविजुअल फोटोज देखनी पड़ेंगी जिसमें उनकी जूमिंग हम लोग कर सकते हैं और डिटेल्स देख सकते हैं। इस फोटो में तो हमें कुछ मालूम ही नहीं चलेगा डिटेल्स एग्जैक्ट कितनी डिटेल्स आ रही है बॉडी बिल्डर्स की। सिर्फ हम लोग एथलीट्स की शेप और सिमेट्री के बारे में यहाँ पे डिस्कस कर पाएंगे, तो कोई फायदा नहीं है यहाँ पे अगर मैं सही बताऊँ तो।
जजेस की बात करिए तो जजेस यहाँ पर पहले उनको मिडिल पे रखते हैं डेरिक लंसफर्ड को, उसके बाद सैमसन दौदा को बीच में लेकर आया जाता है, जो कि एक इंटरेस्टिंग चीज मुझे लगी। क्या इसका मतलब ये दोस्तों कि क्या सैमसन दौदा की तरफ जजेस की निगाहें और वो लोग सैमसन दौदा को फर्स्ट प्लेसिंग पर यहाँ पर रख रहे हैं? ऑफकोर्स दोस्तों हमारे पास यहाँ पे स्कोर कार्ड्स तो नहीं है और स्कोर कार्ड्स तो रिजल्ट आने के बाद ही हमें मालूम चलेंगे कि जजेस ने किस बॉडी बिल्डर को फर्स्ट प्लेसिंग और फर्स्ट प्लेस पर रखा था प्री जजिंग में। करंटली दोस्तों यहाँ पर सैमसन दौदा है मिडिल पर, तो मेरी जो मेरा फर्स्ट इंप्रेशन यहाँ पे जाता हूँ, जितनी नॉलेज मेरे को है बॉडी बिल्डिंग वगैरह की, मेरे को यही कहती है कि सैमसन दौदा पर यहाँ पे जजेस निगाहें बनाकर रखे हुए हैं। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं सेकंड कॉल आउट की, और यहाँ पर होते हैं body builders Brandon Curry, Jonathan De La Rosa, John Jewett और विलियम बोनाक। और यहाँ पे मैं बोलूंगा तो William Bonac versus Brandon Curry का हमको एक तरीके से फ्लैशबैक और फ्लैशबैक मेमोरीज नहीं आ रही हैं, जब उनके आर्नोल्ड के हमको मुकाबले देखने को मिलते थे बोनाक और ब्रैंडन के बीच में, और OLYMPIA में उनकी बैटल देखने को मिलती थी। हालांकि तब तो ब्रैंडन बोनाक को बीट कर दिया करते थे, लेकिन यहाँ पर क्या कहानी है। हालांकि अब मैं वीडियो में जैसे कितनी बार बोल चुका हूँ कि ये वाला बैकग्राउंड बिल्कुल भी फेवर नहीं करता ब्लैक लोगों को, और यहाँ पे पता लगाना बहुत ही मुश्किल है, बट यहाँ पे बोनाक बहुत ही चमक नहीं रहे हैं यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर जो जजेस हैं वो brandon curry को साइड से मिडिल पर लेकर आ जाते हैं और विलियम बोनाक और brandon curry मिडिल पर हैं। तो इन दोनों बॉडी बिल्डर्स के बीच में जो है मुकाबला होगा सेकंड कॉल आउट में कि कौन बेटर लग रहा है। मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं कि आपको ब्रैंडन और बोनाक में से कौन सा बॉडी बिल्डर बेटर लग रहा है। मैं बोलूँ तो यहाँ पे मेरे को शेप ब्रैंडन की बेटर लग रही है, तो कंडीशन मेरे को बोनाक कहीं ना कहीं थोड़े हार्ड से लग रहे हैं। ब्रैंडन के क्वाड्स और उनके लेग्स अभी भी उनको हर्ट करती हैं, जो कि उनको पहले भी करती आ रही हैं। थर्ड कॉल आउट की बात करूँ तो यहाँ पर आते हैं थियो लेगवेरियर, अकीम विलियम्स, मोहम्मद फौदा और ब्रूनो सैंटोस। तो ये वाले बॉडी बिल्डर्स आते हैं थर्ड कॉल आउट में। अब यहाँ पर हमारी कॉल आउट हो चुकी है खत्म। अब हम लोग बात करते हैं कंफर्मेशन राउंड्स की। कंफर्मेशन राउंड में हमको यहाँ पे सेकंड लास्ट कॉल आउट देखने को मिलती है, जो कि फाइनल कॉल आउट से पहले एक एक और कॉल आउट होती है। यहाँ पर बुलाया जाता है राफेल ब्रांडाओ को पहली कॉल आउट से, हंटर लब्राडा को बुलाया जाता है, martin fritzwater को बुलाया जाता है, andrew jacked और विलियम बोनाक को सेकंड कॉल आउट से बुलाया जाता है। तो फर्स्ट कॉल आउट से यहाँ पे कुल मिला के चार एथलीट्स होते हैं और सेकंड कॉल आउट से यहाँ पे बोनाक आते हैं। तो इससे हमको इंडिकेशन मिल जाती है कि brandon curry को वो बीट कर रहे हैं इस टाइम पे विलियम बोनाक। तो यहाँ पे बात करी जाए तो सबसे पहले जजेस ना मार्टिन को बीच में रखते हैं और यहाँ पे उनके साइड पर होते हैं राफेल और हंटर, और उनके राइट साइड पर होते हैं विलियम बोनाक और andrew jacked. बट ये वाली चीज काफी देर तक नहीं रहती है, उसके बाद ये लोग andrew jacked को बीच में लेकर आ जाते हैं और andrew jacked के साइड पर आ जाते हैं martin fritzwater. बैक से यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो मेरे को यहाँ पे martin fritzwater के हैमस्ट्रिंग और हंटर लब्राडा के हैमस्ट्रिंग बहुत ही डायल्ड इन लग रहे हैं, बहुत ही बढ़िया कंडीशन इन दोनों की पीछे से लग रही है। बाकी ऑब्वियसली शेप की बात करूँ तो यहाँ पर andrew jacked यहाँ पे शेप के मामले में, एस्थेटिक्स के मामले में बोलूंगा, स्टेज प्रेजेंस के मामले में बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं। सेकंड बेस्ट बॉडी बिल्डर मैं बोलूंगा कि यहाँ पे स्टेज प्रेजेंस के मामले में मेरे को martin fritzwater और राफेल ब्रांडाओ लग रहे हैं। इस कॉल आउट को देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि राफेल ब्रांडाओ और विलियम बोनाक को जजेस ने थोड़ा पीछे रखा हुआ है प्लेसिंग के मामले में इस कॉल आउट के हिसाब से। जजेस उसके बाद andrew jacked को साइड पे कर देते हैं, मतलब लेफ्ट साइड पे कर देते हैं, और बीच में आते हैं हंटर लब्राडा। अब हंटर लब्राडा को बीच में लेकर आया जाता है, तो पहले मार्टिन, फिर एंड्रयू और उसके बाद हंटर लब्राडा। तो इससे हमको क्या पता लगता है कि यहाँ पे फोर्थ प्लेसिंग की बैटल हो रही है इन तीनों के बीच में, एंड्रयू, हंटर और martin fritzwater के बीच में।
मैं यहाँ पे दोस्तों ये बोलूँगा कि andrew jacked मुझे यहाँ पे स्टेज प्रेजेंस और शेप के मामले में बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं, but so does Martin. Martin काफ़ी बढ़िया इंप्रूवमेंट अपनी लेकर आए हैं पिछले साल से, तो कहीं ये वाली चीज़ एक फैक्टर तो नहीं बन जाती कि जजेस मार्टिन को एंड्रू से ऊपर रख देते हैं। बाकी फिलहाल ये कुछ मामला रहता है सेकंड लास्ट कॉल आउट का। इसके बाद हम लोग फाइनली बढ़ते हैं जो हमारी फाइनल कॉल आउट होती है, और फाइनल कॉल आउट में हमारा पिछले साल जैसा कुछ वाइब्स नहीं आ रही है, वो तो आएंगी क्योंकि हमारे पिछले साल की तरह ही जो लास्ट के तीन बॉडी बिल्डर्स बचते हैं इस साल भी वही बचते हैं, hadi choopan, Derek Lunsford और samson dauda। अब यहाँ पे भाई मैं बोलूँगा कि इंटरनेट एकदम क्रेजी हो चुका है। कई लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि hadi choopan यहाँ पे बेटर लग रहे हैं और कंडीशनड आए हैं, उनको जीतना चाहिए OLYMPIA। तो यहाँ पे कई लोग कह रहे हैं कि samson dauda का साइज देखो, उनको ही जीतना चाहिए, यार तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, samson dauda ही जीतेंगे वाला OLYMPIA। तो कई लोग कह रहे हैं कि थोड़ा स्मॉल परसेंटेज है, बट कई लोग ऐसा भी कह रहे हैं कि डेरिक यहाँ पर रिटेन कर लेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों जो फैंस है ना बॉडी बिल्डिंग के वो बट गए हैं और इंटरनेट जो है ना वो ओपिनियन से भर गया है कि भाई ये वाला बॉडी बिल्डर जो है ना जीत सकता है। मतलब किसी भी इंटरनेट एक ओपिनियन पर नहीं आ रहा है, बहुत सारे ओपिनियंस है, हर एक बंदे का एक ही चैंपियन है कि किसी को हादी पसंद आ रहा है, किसी को डेरिक, तो किसी को सैमसन, मगर एक ओपिनियन पर आकर कोई भी एग्री नहीं कर रहा है कि हाँ यही बॉडी बिल्डर हमारा विनर है, ऐसा कोई नहीं कह रहा। तो अभी दोस्तों अगर मैं यहाँ पे बात करूँ इस कॉल आउट के बारे में, सबसे पहले बीच में होते हैं यहाँ पे डेरिक लंसफोर्ड। डेरिक लंसफोर्ड के बारे में जैसे कि मैंने पहले बोला था, उनके क्वाड्स मुझे यहाँ पे इंप्रूव नजर आ रहे हैं पिछले साल से। डेरिक की चेस्ट की बात करूँ तो वहाँ पर क्या स्ट्राइएशंस और डिटेल्स हमको देखने को मिल रही हैं इस साल? मैं बोलूँगा कि वही पिछले साल जैसा हाल है डेरिक का, फ्रंट वाली साइड से। बैक वाली साइड से कहानी थोड़ी अलग है, लेकिन फ्रंट से मैं बोल सकता हूँ कि डेरिक का हाल वही पिछले साल जैसा ही है, माइनस द क्वाड्स. क्वाड्स मेरे को डेरिक के इंप्रूव लग रहे हैं इस साल। इसके बाद मैं बात करूँ यहाँ पे हादी के बारे में, बहुत सारे हमारे इंडियन जो बॉडी बिल्डिंग फैंस हैं वो लोग यहाँ पे हादी को फेवर कर रहे हैं, because obviously पिछले साल भी लोग उनको काफ़ी फेवर कर रहे थे, इस साल भी काफ़ी लोगों ने हादी की तरफ अपना सपोर्ट दिखाया। हादी के बारे में मैं ये बोल सकता हूँ कि हादी कंडीशन तो आए हैं, बट कंडीशन की वजह से, कंडीशन लाने की वजह से अपना उन्होंने फुलनेस को सेक्रीफाइस कर दिया है। कहीं ना कहीं मेरे को वो कम राउंड नजर आ रहे हैं इन टर्म्स ऑफ, अगर आप उनको कंपेयर करोगे इवन डेरिक लंसफोर्ड से, डेरिक उनसे ज़्यादा राउंड नजर आ रहे हैं। बट कंडीशनिंग की बात करूँ तो हाँ, कंडीशनिंग में मेरे को यहाँ पर हादी जो है ज़्यादा सेपरेटेड नजर आ रहे हैं और बेटर उनकी मेरे को कंडीशनिंग लग रही है। साइज की बात करूँ तो यहाँ पे साइज गेम कौन जीत रहा है? साइज की जब बात करी जाए तो यहाँ पे samson dauda जीत रहे हैं। यहाँ पे उनका ज़्यादा बेटर स्टेज प्रेजेंस है, हाइट एडवांटेज है उनके पास। अगर आप देखोगे तो वो अलग से ही नजर आते हैं, जैसे आप उनको देख ही रहे हो हादी और डेरिक के साथ खड़े हुए। उसके बाद यहाँ पे मैं डेरिक की बात करूँ तो मेरे को यहाँ पे वो सिर्फ और सिर्फ बैक से बढ़िया लग रहे थे। बैक की बात करी जाए तो no one can touch Derek, कोई भी बॉडी बिल्डर यहाँ पे उनको टच नहीं कर रहा है, भले ही वो samson dauda क्यों ना हो, भले ही वो hadi choopan क्यों ना हो, बैक से मेरे को यहाँ पे डेरिक लंसफोर्ड बेटर लग रहे हैं। ये दोनों पोजेस बैक डबल बाइसेप हो गया या फिर ये बैक लैट स्प्रेड हो गई, दोनों ही लेकर जा रहे हैं डेरिक लंसफोर्ड। अब ये दोनों पोजेस तो डेरिक लंसफोर्ड ले जाते हैं, बट बाकी पोजेस कौन जीत रहा है? एक और चीज मैं पॉइंट आउट करना चाहूंगा जो कि मोस्ट मस्कुलर पोज है। यहाँ पे डेरिक लंसफोर्ड का जो मोस्ट मस्कुलर पोज आता है उसमें वो बिल्कुल ही अनइम्प्रेसिव नजर आ रहे हैं। आप उनका अगर मोस्ट मस्कुलर देखोगे तो वहां पे कोई भी स्ट्राइएशन आपको नहीं नजर आएगा। वहीं अगर आप हादी को देखते हो तो कितनी बढ़िया सेपरेशन वो दिखा रहे हैं अपनी चेस्ट पे। फिर से यार वही वाला हाल है पिछले साल वाले कि डेरिक लंसफोर्ड तो यहाँ पे कोई सेपरेशन ही नहीं दिखा रहे हैं। फिर यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सैमसन दौदा की, तो सैमसन दौदा मेरे को यहाँ पे पूरे बैलेंस्ड लग रहे हैं इन दोनों के बीच में। उनके पास साइज है, उनके पास स्ट्रक्चर है, कंडीशन भी वो ठीक ठाक लेकर आए हैं, उतनी नहीं लेकर आए हैं जितने की hadi choopan लेकर आए हैं, बट सैमसन डिसेंट इनफ अपनी कंडीशन लेकर आए हैं। रिस्पेक्टेबल है कि मुझे लगता है कि जजेस उनको फेवर कर सकते हैं फर्स्ट प्लेसिंग के मामले में, बट क्या जजेस इतना बड़ा मूव करेंगे और क्या वो सैमसन को जीत दे देंगे और डेरिक और हादी को यहाँ पे सेकंड और थर्ड के लिए बैटल करना पड़ सकता है? ये एक बहुत ही बड़ा सवाल है दोस्तों। मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ कि आप लोगों को क्या लगता है, यहाँ पर आप लोग हादी की तरफ आपका ज़्यादा जो है फोकस जा रहा है, क्या आपको लगता है कि क्या डेरिक अपना टाइटल रिटेन कर लेंगे और जजेस उनकी तरफ उनको फेवर करेंगे, या फिर आपको लगता है कि जजेस एकदम ही डिफरेंट राउट पर जाएंगे और अलग ही डिसीजन ले लेंगे और यहाँ पे सैमसन दौदा को वो जिताएंगे? आपको क्या लगता है? कंपटीशन में बोलूंगा कि एक तरफा बिल्कुल भी नहीं है। कई लोग कहेंगे कि भाई एक ही बॉडी बिल्डर यहाँ पे एक तरफा जीत रहा है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। It's a very close competition और यहाँ पे जजेस भी पूरा इनको जो है कंपेयर करेंगे फाइनल्स के दौरान और फाइनल्स जो कल होने वाला है। फिलहाल बस मैं यहाँ पे इतना ही बोलूंगा कि कोई भी क्लियर विनर यहाँ पर नहीं नजर आ रहा है। डेरिक मैं कहूंगा कि अपना टाइटल क्या रिटेन कर सकते हैं, बहुत ही मुश्किल है यार। मुझे सही बताऊं तो डेरिक का रिटेन करना बहुत ही मुश्किल लग रहा है, बिकॉज कोई ऐसा पॉइंट ही नहीं है सिवाय बैक के कि मैं बोलूं कि डेरिक उस हिसाब में बहुत अच्छे लग रहे हैं। सेपरेशन वो फिर से नहीं लेकर आए हैं अपनी फ्रंट चेस्ट पर और अपने शोल्डर्स पर, तो मैं क्या पॉइंट रखूं कि डेरिक यहाँ पे जीत रहे हैं। हादी के बारे में बोल सकता हूँ कि हादी यहाँ पे बहुत ही बढ़िया कंडीशन लेकर आए हैं, बट then again फिर मैं साइज की बात करूँ तो फिर यहाँ पे साइज के मामले में हादी मात खा रहे हैं। कंडीशनिंग लाने के चक्कर में वो फुलनेस नहीं लेकर आ पाए इतनी ज़्यादा। साइज और फुलनेस की बात करी जाए तो यहाँ पे सैमसन आते हैं, वो सैमसन तो भाई खड़े हुए हैं वहाँ पे खंबे की तरह। तो यहाँ पे दोस्तों ये कुछ हमारा मामला रहता है। हादी और सैमसन दौदा मुझे लगता है कि बहुत ही क्लोज, मुझे लगता है कि इन दोनों के बीच में हो सकता है, बट डेरिक को देना विन सिर्फ और सिर्फ इस पैकेज की वजह से और अपने बैक पोजेस की वजह से बहुत ही मुश्किल होगा जस्टिफाई करना जजेस का डेरिक लंसफोर्ड को विन देना। बाकी दोस्तों मैं तो जानना ही चाहता हूँ आप लोगों का जो भी थॉट प्रोसेस है, आप लोग कमेंट करके बताओ कि आपको इन तीनों में से कौन सा बॉडी बिल्डर लग रहा है जो जीत सकता है इस साल का mr olympia, hadi, Samson या फिर डेरिक। बताओ दोस्तों अपने थॉट्स। और बस यही था दोस्तों प्री जजिंग के लिए, और प्री जजिंग मैंने आपको बता दिया कि मेरे क्या थॉट्स हैं। बाकी अपडेट्स के लिए भी दोस्तों आप लोग स्टे ट्यून्ड रहिए वीडियोस के लिए जो भी हमारी आती हैं चैनल पे। बस दोस्तों मैं आप सभी लोगों को मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Till then take care and bye bye.